Everyone, welcome to Exam-Grit. आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं Assistant Professor का certificate. तो नेट में जो आपको Assistant Professor के लिए certificate मिलता है उसके बारे में यहाँ डिस्कस करेंगे। मैं अपने certificate के बेस पे आपको समझाऊंगी। पहले अपना इंट्रो दे देती हूँ। तो मेरा नाम स्वाति रावत है और मैं ग्रेजुएटेड और पोस्ट ग्रेजुएटेड हूँ कॉमर्स में, और मैं 3 टाइम्स नेट क्वालिफाइड और 1 टाइम JRF qualified हूँ कॉमर्स सब्जेक्ट में। तो आज जो हम डिस्कस करेंगे वो करेंगे जे आर नेट का जो आपका certificate होता है Assistant Professor के लिए। तो ये मेरा certificate है लेफ्ट साइड में। तो ये है आपका national eligibility test for Assistant Professor, ठीक है। उससे रिलेटेड जो आपको certificate मिलता है उसमें नेम, आपके पेरेंट्स का नेम, एग्ज़ाम की डेट क्या थी, सब्जेक्ट क्या है, ये इंपॉर्टेंट है। बट मोस्ट इंपॉर्टेंट जो आपका सेकंड पैरा है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है और ये बच्चों को इसमें कन्फ्यूज़न भी होती है कि ये बोलना क्या चाह रहे हैं इसमें, ठीक है। तो यहाँ पे क्लियर नहीं था तो मैंने यहाँ पे नोट डाउन कर दिया है सेम एग्जैक्ट लाइन। तो ये आपका सेकेंड पैराग्राफ क्या बोलता है कि आपकी जो date, the date of eligibility for Assistant Professor, तो जो Assistant Professor की eligibility की डेट बता रहे हैं कौन सी होगी, is the declaration of UGC NET result that is 30 November 2020 और the date of completion of master's degree और equivalent examination with required percentage of marks within 2 years from the date of declaration of UGC NET result, that is by 29th November 2022, whichever is later. तो ये आपका एक पैराग्राफ होता है जब आप क्वालिफाई कर लेते हो Assistant Professor के लिए। ये इंपॉर्टेंट पैरा है, इसको मैं थोड़ा इजी वे में आपको समझा देती हूँ। तो आपका एग्जैक्टली हमें यहाँ पे देखना है कि हम डेट ऑफ eligibility कैसे पता करें, ठीक है। तो आप eligibility कैसे चेक करते हो कि आपके पास मास्टर्स होनी चाहिए। तो दो कंडीशन होती हैं, या तो आपका मास्टर्स कंप्लीट है, ठीक है, और दूसरा कंडीशन होता है कि आप परस्यू कर रहे हो, यानी कि फर्स्ट या सेकंड या थर्ड ईयर में आप फाइनल ईयर में मास्टर्स के हो, तो उसमें क्या किस तरीके के आपका eligibility को काउंट किया जाएगा, कौन सी डेट मानी जाएगी eligibility की। तो दो आपके हो गए, एक केस हो गया आपका जब मास्टर्स आपकी कंप्लीट है अगर तब आप नेट एग्ज़ाम देते हो, और दूसरा है अगर आप मास्टर्स आपकी चल रही है परस्यू कर रहे हो तब। तो अगर मास्टर्स आपकी कंप्लीट है तो यहाँ पे सिंपल है क्योंकि आपने मास्टर्स कंप्लीट कर ली है, तो जिस दिन आपका ugc NET का रिजल्ट आ जाएगा और आपने क्वालिफाई कर दिया उसी दिन आप क्वालिफाइड माने जाओगे Assistant Professor के लिए। तो ठीक है, वो आपकी डेट ऑफ eligibility तब होगी जिस दिन आपका ugc NET का रिजल्ट आ जाएगा, क्योंकि आपकी मास्टर्स कंप्लीट है। तो ये वाला केस मेरा है, जैसे मैंने एम कॉम कंप्लीट कर ली थी उसके बाद मैंने एग्ज़ाम दिया है आपका नेट, ठीक है, और मेरा क्वालिफाई हो गया था। तो 30 नवंबर को रिज़ल्ट आया था ugc net 2020 को, तो उसी दिन मेरी eligibility भी हो गई थी कि हाँ मैं एलिजिबल हूँ Assistant Professor की पोस्ट के लिए अप्लाई करने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे है मेरा, जैसे मेरा आ, मैंने मास्टर्स कंप्लीट करने के बाद दिया था, तो मेरी जो डेट होगी eligibility की, मैं मेरी वो होगी जिस दिन आपका रिज़ल्ट डिक्लेयर हुआ है, तो 30 नवंबर 2020।
दूसरा इंपॉर्टेंट है आपका, अगर आप मास्टर्स परस्यू कर रहे हो, आपका मास्टर्स अभी कंप्लीट नहीं हुआ है, ठीक है, आप मास्टर्स अभी परस्यू कर रहे हो, सेकेंड ईयर में हो, फाइनल ईयर में हो, तो उस केस में आपकी eligibility की डेट कौन सी होगी? उस, उसमें आपकी डेट वो वाली नहीं होगी जिस दिन रिजल्ट डिक्लेयर हुआ है यूजीसी नेट का, क्योंकि आपने अभी मास्टर्स कंप्लीट नहीं किए। तो यूजीसी नेट, यूजीसी आपको एक मौका देता है कि आप क्योंकि अभी अपनी मास्टर्स कर रहे हो तो आपको थोड़ा टाइम देता है कि आज हमने रिज़ल्ट डिक्लेयर किया है, इससे दो साल के अंदर अंदर आपको अपनी मास्टर्स कंप्लीट करनी होगी, ठीक है। उस दिन जिस दिन आप मास्टर्स कंप्लीट कर लोगे दो साल के अंदर अंदर, वो डेट आपकी होगी कि आप एलिजिबल हो गए हो कि आप Assistant Professor की पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हो। तो यहाँ पे यही है मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट, इस पॉइंट पे बच्चे कंफ्यूज होते हैं। तो आपको मौका दिया जाता है कि आपकी मास्टर्स कंप्लीट नहीं है, लेकिन आज हमने रिज़ल्ट दे दिया है तो दो साल के अंदर अंदर, ठीक है। यहाँ पे दिया था ना कि विद इन टू ईयर्स, ये तो ऊपर वाला थर्टी नवंबर तो था जिनका मास्टर्स कंप्लीट है, पर उनके लिए जिनका मास्टर्स कंप्लीट नहीं है उनके लिए टू ईयर्स दिए जाते हैं कि अपना कंप्लीट करो मास्टर रिक्वायर्ड परसेंटेज से, ठीक है, कैटेगरी के हिसाब से। और ट्वेंटी नाइन्थ नवंबर ट्वेंटी ट्वेंटी टू यहाँ पे इन्होंने बोला है कि आपको दो साल के अंदर अंदर, तीस नवंबर से आप दो साल लगा दीजिए अंदर अंदर, तो दो हज़ार बाईस उनतीस नवंबर, ट्वेंटी नाइन नवंबर ट्वेंटी ट्वेंटी टू तक आपको अपनी मास्टर्स कंप्लीट करनी होगी। तो ये बोलता है आपका यूजीसी नेट। अगर आप एग्ज़ाम देते टाइम, जिस टाइम आप एग्ज़ाम दे रहे थे आपका मास्टर्स कंप्लीट नहीं था, तो आपको टाइम दिया जाता है कि आप जो हमने रिज़ल्ट निकाल दिया है इसके दो साल के अंदर अंदर आपको अपनी मास्टर्स कंप्लीट करनी होगी, और जो आपके रिक्वायर्ड परसेंटेज है उसके साथ, यानी कि आप जिस कैटेगरी से बिलोंग करते हो जितनी उसमें रिक्वायर्ड है, फिफ्टी फाइव परसेंट हो सकता है या फिफ्टी परसेंट भी आपका हो सकता है, डिपेंड्स ऑन कैटेगरी। तो आपको दो साल के अंदर अंदर अपनी मास्टर्स कंप्लीट करनी होगी, और जब आपकी मास्टर्स कंप्लीट हो जाएगी वो डेट होगी आपकी eligibility की। तो यहाँ पे कंडीशन आपकी ये होती है कि जिस दिन रिज़ल्ट डिक्लेयर हुआ है उससे दो, उससे आगे मतलब जो भी दो साल होंगे, दो साल के अंदर अंदर आपको मास्टर्स अपनी कंप्लीट करनी पड़ेगी, तभी आप क्वालिफाई या एलिजिबल हो जाओगे इस चीज़ के लिए। अगर दो साल के बाद मतलब इनकेस अगर आप फेल हो जाते हो या दो साल के अंदर अंदर आपकी मास्टर्स कंप्लीट नहीं होती है रिजल्ट डिक्लेयर होने के बाद, तो आपको फिर दोबारा से देना पड़ेगा, आपका वो कैंसिल माना जाएगा, ठीक है। पर अगर दो साल के अंदर अंदर ही आप मास्टर्स कंप्लीट कर देते हो जब से आपका रिजल्ट डिक्लेयर हुआ है यूजीसी नेट का, तो आप क्या हो जाओगे, आप उस डेट से फिर एलिजिबल हो जाओगे, क्योंकि यहाँ पे मास्टर्स कंपलसरी चाहिए। तो उन्होंने दो साल का फिर भी आपको टाइम पीरियड दिया हुआ है कि आप दो साल के अंदर अंदर अपनी मास्टर्स कंप्लीट करो। ये किस केस में है, जब आप मास्टर्स परस्यू कर रहे हो और उस टाइम पे आप अपना एग्ज़ाम दे रहे हो, ठीक है। तो उस केस के लिए आपका ये है कि आपको ट्वेंटी नाइन, मतलब मेरे केस में ऐसा था कि अगर मैं नहीं करती, परस्यू कर रही होती तो मेरे को दो हज़ार बाईस तक का टाइम मिल जाता कि मैं मास्टर्स कंप्लीट कर लूँ, ठीक है। तो नेक्स्ट वीडियो में मैं जेआरएफ से रिलेटेड बनाऊंगी, जैसे ये मैंने Assistant Professor से रिलेटेड बनाई थी, नेक्स्ट वीडियो होगी जेआरएफ से रिलेटेड। बाकी thank you for watching the video.